Good morning dear student. I am Dr. Mahendra Saran. Welcome in my YouTube channel English Literature Guruji Dr. Saran. Today we will discuss MA previous exam pattern and its most important questions. जैसा कि लॉकडाउन की वजह से हमारे पेपर स्थगित हो गए थे, अब तीन जून, तीन जून से इनके शुरू होने की संभावना है। आज मैं आपको बताऊंगा कि हमारे कौन-कौन से क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। डियर स्टूडेंट, इसमें चार पेपर होते हैं। फर्स्ट पेपर लिंग्विस्टिक का पेपर होता है। आज हम केवल इसमें सेकंड पेपर को लेकर के चर्चा करेंगे। एमए प्रीवियस का फर्स्ट पेपर का वीडियो मैं कुछ दिनों बाद आपको बताऊंगा और इसमें एक्सप्लेन करूंगा कि किस तरह से इस पेपर को सोल्व आउट किया जाता है। In this video only I will explain about these, these questions which are very important for 2020 exam pattern. तो आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है, इसे लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। आइए डिस्कस करते हैं इसके सेकंड पेपर के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में और इसके पैटर्न के बारे में कि किस तरह से इसका पैटर्न रहता है और कौन-कौन से क्वेश्चन 2020 एग्जाम पैटर्न के लिए महत्वपूर्ण है। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि हम इसके सेकंड पेपर के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं, तो सेकंड पेपर में सबसे पहला जो प्रश्न रहता है वो एक्सप्लेनेशन रेफरेंस से संबंधित रहता है, जिसमें आठ एक्सप्लेनेशन होती है, जिसमें से हमें मनचाही कोई सी भी एक्सप्लेन चार एक्सप्लेनेशन करने होती है। हर एक्सप्लेनेशन के पांच अंक निर्धारित रहते हैं। इस तरह से हमारा पहला एक्सप्लेनेशन का प्रश्न बीस नंबर का बनता है। यहां पर हम लॉन्ग क्वेश्चन के बारे में चर्चा करेंगे। इसमें तीन सेक्शन होते हैं, सेक्शन ए, सेक्शन बी और section C. Students, section A में हमारे तीन ड्रामा है, जिसमें विलियम शेक्सपियर का एक बहुत ही फेमस ट्रेजेडी ड्रामा है किंग लियर, और क्रिस्टोफर मार्लो का है इसमें डॉक्टर फक्टस, और शेक्सपियर का है एक दूसरा ड्रामा है द टेम्पेस्ट। इनमें से तीनों में से प्रश्न दिए जाते हैं। इन तीनों प्रश्नों में से आप कोई सा भी अपनी चॉइस का कोई सा भी क्वेश्चन कर सकते हैं। यहां पर मैंने टेम्पेस्ट और किंग लियर को लेकर के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिए हैं जो 2020 एग्जाम पैटर्न के लिए उपयुक्त हैं, और आप इन्हीं प्रश्नों को मोस्ट इंपोर्टेंट रूप से इन्हें देखें। इन प्रश्नों को याद करने का मतलब है कि आपको दोनों ड्रामा अच्छे तरीके से लर्न होना। तो मैं पहले आपको इसके क्वेश्चन को रिपीट करके और उनको ट्रांसलेट करके मैं बताना चाहूंगा। जिसमें पहला प्रश्न है, how far is it correct to say that The Tempest is a mingling of romance and realism. Second question है, define the theme and story of the play The Tempest with its character. और थर्ड क्वेश्चन है, write a critical note on Shakespeare's use of a subplot in King Lear. इसी में फोर्थ क्वेश्चन है, write a note on the theme of madness in King Lear. Question number 5 है, define King Lear as a tragedy play, give a short note on its main important characters. Dear students, आप इस सेक्शन में शेक्सपियर के दो ड्रामा है, क्रिस्टोफर मार्लो का एक ड्रामा है। इनमें से आप कोई से भी दो ड्रामा अच्छे तरीके से लर्न करके 2020 एग्जाम पेपर की तैयारी आप आसानी से कर सकते हैं। मैंने टेम्पेस्ट और किंग लियर, चूंकि ये विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखे गए बहुत ही फेमस ड्रामा है, उन्हीं में से मैंने प्रश्न दिया है। सेक्शन, अब हम सेक्शन बी में चलते हैं। सेक्शन बी में जॉन डन और फ्रांसिस बेकन को लेकर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। डियर स्टूडेंट, जॉन डन की इसमें बहुत ही मोस्ट पॉपुलर लव पोएम्स है जो एग्जाम पेपर की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। देखो, मैंने यहां पर कुछ पोएम्स के क्रिटिकल एप्रिसिएशन से संबंधित क्वेश्चन दिया है, जिसमें पहला प्रश्न है, write a critical appreciation of John Donne's poem The Canonization, Santvani, The Flea, Reliquary, a Valediction Forbidding Mourning. Dear student, Donne की हमारे 7 या 8 पोएम्स है, इनमें से किसी भी एक पोएम का क्रिटिकल एप्रिसिएशन पूछा जाता है। 2020 एग्जाम पेपर पैटर्न के अनुसार The Canonization, The Flea, Reliquary and a Valediction Forbidding Mourning, इनका क्रिटिकल एप्रिसिएशन पूछा जा सकता है। और इसका एक सदाबहार प्रश्न है जो हमेशा पूछा जाता है, मेटाफिजिकल कंसीट से संबंधित, और डन जो है वो एक लव पोइट कैसे है। Discuss the John Donne as a poet of love, और इसी में अथवा में है, what do you understand by the phrase metaphysical conceit, to what effect does Donne use it in his poetry. अब सेकंड क्वेश्चन पे चलेंगे जो फ्रांसिस बेकन से रिलेटेड है। फ्रांसिस बेकन के इसमें बहुत ही सोशल और बहुत ही चिर परिचित ऐसे दिए हैं, जिनमें से हमने दो क्वेश्चन इसमें मोस्ट इंपोर्टेंट माने हैं जो इनके बेकन के सभी निबंधों का पूरी तरह से निचोड़ है। जैसा कि इसका पहला प्रश्न है, what impression of Bacon's personality and character do you form from a critical study of his essay prescribed for you. और इसी में ही है, Bacon is a moralist in his essay, justify the statement with the Reference to the essay prescribed in your course, यानी कि आपके कोर्स में इससे संबंधित जो ऐसे दिए गए हैं उनके आधार पर आपको ये जस्टिफाई करना है कि बेकन के ऐसे नैतिकता और मानवीयतापूर्ण है। अब हम चलते हैं सेक्शन सी में। सेक्शन सी में हमारे पास चार राइटर हैं, जिसमें जॉन ड्राइडन है। जॉन ड्राइडन के अलावा इसमें जॉन मिल्टन है जिसका पैराडाइज लॉस्ट है, जॉन ड्राइडन का एब्सलोम एंड एचिटोपेल है और जोनाथन स्विफ्ट का बैटल ऑफ द बुक्स है। यहां पर हमने केवल जॉन ड्राइडन और मिल्टन के पैराडाइज लॉस्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस हमने यहां लिखे हैं, क्योंकि इनमें सभी में से प्रश्न पूछा जाएगा और इनमें से कोई एक प्रश्न आपको करना होगा। John Dryden Absalom and Achitophel एक पॉलिटिकल सटायर लॉन्ग क्रिएशन है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और पैराडाइज लॉस्ट में से हमेशा क्वेश्चन आ जा, पूछा जाता है, जो मिल्टन का बहुत ही फेमस रिलीजियस क्रिएशन है। जिसमें हम चलते हैं पहले जॉन ड्राइडन की रचना एब्सलोम एंड एचिटोपेल, जिसका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। Evaluate Absalom and Achitophel as a political satire कैसे है ये? Comment on Dryden's portrayal of the political personage of his age in Absalom and Achitophel. और इसी में ही है write a critical appreciation about the great political satire Absalom and Achitophel by John Dryden and define its character, and define its character. आपको इसमें इसके कैरेक्टर भी दिखाने हैं, जैसा कि इसके तीन महत्वपूर्ण कैरेक्टर हैं, जिसमें एब्सलोम है, एचिटोपेल है और किंग डेविड है। अब हम चलते हैं इसके सेकंड राइटर की तरफ, जिसमें जॉन क्वेश्चन नंबर दो है, what idea do you form of the personality and character of Satan in the Paradise Lost. और अथवा में ही है इसमें illustrate Milton's Paradise Lost is an epic, ये एक महाकाव्य कैसे है। Discuss the theme of Milton's Paradise Lost book first and wrote about the conflict between God and Satan. हमने पैराडाइज लॉस्ट से रिलेटेड ये तीन क्वेश्चन दिए हैं जो आंशिक रूप से 2020 एग्जाम पैटर्न के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और इसी में ही जॉन ड्राइडन का एब्सलोम एचिटोपेल में से हमने तीन क्वेश्चन दिए हैं। डियर स्टूडेंट, ये वो प्रश्न है, अगर आप इन प्रश्नों को लर्न करते हैं तो इसका मतलब है कि आपको पूरी तरीके से ये सारी क्रिएशन याद होना। आज हमने सेकंड पेपर के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में हमने चर्चा करी है। ये जो भी प्रश्न मैंने बताए हैं ये संभावित रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है 2020 एग्जाम पेपर पैटर्न के लिए। डियर स्टूडेंट, हमारे सेकंड पेपर में पहला प्रश्न एक्सप्लेनेशन से संबंधित रहता है, जिसमें रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हमारे हर सेक्शन में से क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे कि आपका जो सेक्शन ए रहेगा लॉन्ग क्वेश्चन का, उसमें किंग लियर, टेम्पेस्ट और डॉक्टर फॉस्टस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप इनमें से कोई सा भी एक प्रश्न अपने इच्छा अनुसार कर सकते हैं। सेक्शन बी में हमारे दो राइटर हैं, जॉन डन है और फ्रांसिस बेकन है। इनमें से आप कोई सा भी एक क्वेश्चन कर सकते हैं। और सेक्शन सी में हमारे चार राइटर हैं, जिसमें से आप कोई सा भी एक क्वेश्चन अपने अनुसार कर सकते हैं। इस तरह से तीन लॉन्ग क्वेश्चन और एक प्रश्न हमारे एक्सप्लेनेशन का हो गया और एक क्वेश्चन आप अपनी इच्छा अनुसार कोई सा भी कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट, मैंने जो भी आपको प्रश्न बताए हैं ये सारे प्रश्न संभावित रूप से आने की संभावना है और आप इस पेपर पैटर्न को और जब आप इस पेपर को लर्न करें तो आप ड्रामा के कैरेक्टर्स, उनकी थीम, प्लॉट, समरी का डिस्क्रिप्शन आप इसके लॉन्ग आंसर में जरूर दें। किसी भी आंसर का जवाब आप बिना पॉइंटों के न दें। जब भी आप इन प्रश्नों के लॉन्ग आंसर सोल्व करें तो आप राइटर का इंट्रोडक्शन, थीम का इंट्रोडक्शन, समरी और क्रिएशन का इंट्रोडक्शन देना न भूलें। और अगर ड्रामा में से क्वेश्चन पूछा गया है तो आप इसके कैरेक्टर भी जरूर लिखें। यो समझे कि अगर आपने क्रिटिकल एप्रिसिएशन से संबंधित अगर कोई क्वेश्चन आप हल कर रहे हो और आपको याद है तो आप अच्छे तरीके से उस क्वेश्चन को एग्जाम में सोल्व आउट कर सकते हैं। अब हम अगले वीडियो में इसके महत्वपूर्ण एक्सप्लेनेशन के बारे में हम चर्चा करेंगे कि कौन-कौन सी इसकी एक्सप्लेनेशन महत्वपूर्ण है। डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हमने सेकंड पेपर के बारे में डिस्कस किया है। मैं आपको फर्स्ट पेपर के बारे में भी पूरी तरह से अगले वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि फर्स्ट पेपर लिंग्विस्टिक्स से संबंधित होता है और मैं इसका वीडियो अगले कुछ दिनों के बाद आपको पोस्ट करूंगा। Thank you very much dear student.